राम की मूर्ति में तो प्राण प्रतिष्ठा भी कर दिया गया है, वो जागते भी हैं, सोते भी हैं, बैठते भी हैं। तो इस वक्त जो खबर निकल कर आ रही है राम जन्मभूमि से, वो पूरे देश को झकझोर देने वाली है, आस्था को नंगा कर देने वाली है। खैर, हम ज्यादा नहीं कुछ कहना चाहते, क्योंकि ज्यादा कुछ कहेंगे
राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी।
राम आएंगे तो अंगना सजाएंगे। दोस्तों, ये गाना कितना अद्भुत और कितना मतलब सुकून देने वाला है ना, है ना दोस्तों। राम भी आ गए, अंगना भी सज गया, लेकिन उसी अंगने में नाबालिग लड़कियों का बलात्कार होता रहा, लेकिन Bhagwan Ram का कोई भी चमत्कार सामने नहीं आया।
राम आएंगे तो
दोस्तों, इस वक्त राम जन्मभूमि से कुछ ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं, कुछ ऐसी शर्मसार कर देने वाली खबरें सामने आ रही हैं, जिसको सुनने के बाद और देखने के बाद आपको वर्तमान सरकार से और Bhagwan Ram से विश्वास ही उठ जाएगा। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज 14 सितंबर है और आज हिंदी दिवस है। वो भाषा का दिवस है जो भारत के करोड़ों करोड़ों लोगों को आपस में जोड़कर रखती है, उनकी संस्कृति, उनकी सभ्यता, उनकी कल्चर को जोड़कर रखती है। तो मेरी तरफ से हिंदी दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। लेकिन आज मैं जो खबर आपको बताने वाला हूं वो शायद भगवान पर विश्वास करने वालों के लिए एक दुर्भाग्य है। दोस्तों, कुछ महीनों पहले एक गाना काफी प्रसिद्ध हुआ था, काफी पॉपुलर हुआ था, राम आएंगे तो अंगना सजाएंगे, यानी राम आएंगे तो अंगना सजाएंगे। दरअसल ये गाना 22 जनवरी 2024 को Ram Mandir उद्घाटन से कुछ महीनों पहले कह सकते हैं या फिर कुछ दिनों पहले मतलब इसको लॉन्च किया गया था। इस गाने पर बहुत सारे भक्त झूम रहे थे, बहुत सारे पॉलिटिशियन जो है इस गाने को ट्वीट कर करके खूब प्रमोट कर रहे थे। इस गाने को मैं कुछ गा के सुनाता हूं, बट आता तो गाना है नहीं, बट मैं आपको बता दूं कि राम आएंगे तो अंगना सजाएंगे, अब हमारे झोपड़ी के भाग अब खुल जाएंगे जब राम आएंगे। दोस्तों, राम भी आ गए, अंगना भी सज गया, बट कितने लोगों के झोपड़ी का भाग खुला है तो मुझे पता नहीं, लेकिन ayodhya में जब राम आने वाले थे तब बहुत सारे लोगों की झोपड़ियां उजड़ गई, ये सबको पता है। दोस्तों, इस वक्त जो खबर निकल कर आ रही है राम जन्मभूमि से, वो पूरे देश को झकझोर देने वाली है, आस्था को नंगा कर देने वाली है। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई और मस्जिद तोड़कर मंदिर बनाई गई। मैं आपको बता दूं कि जब Ram Mandir बना तो बहुत सारे लोगों ने हलचल मचाया कि अब ayodhya में राम राज्य आ गया है। यानी कुछ लोग ऐसी कल्पनाएं कर रहे थे कि Bhagwan Ram की मंदिर बन चुकी है, अब यहाँ किसी प्रकार का कोई शोषण नहीं होगा, कोई अत्याचार नहीं होगा, किसी प्रकार की कोई महामारी यहाँ पर नहीं फैलेगी। लेकिन जब से मंदिर का उद्घाटन हुआ है, ऐसी ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। लेकिन Bhagwan Ram की जहां पर मंदिर बनाई गई है, यानी राम जन्मभूमि पर एक 20 वर्षीय लड़की जो कि सफाई का काम करती थी, जो कि बीए की छात्रा थी, उसको कुछ दिन पहले वहां से अगवा कर लिया गया। कुछ लोगों ने अगवा कर लिया कर लिया और उस कई दिनों तक उस लड़की के साथ शारीरिक शोषण करते रहे, यानी रेप करते रहे, बलात्कार करते रहे। दोस्तों, इस 20 वर्षीय लड़की जो कि राम जन्मभूमि में सफाई का काम करती थी, इसके साथ जो शारीरिक शोषण हुआ है, दरअसल ये घटना 16 अगस्त को हुआ था और आज 14 सितंबर है, यानी 14 दुना के 28, लगभग एक महीने हो गए, लेकिन पुलिस वालों ने अभी तक उस पूरे अपराधियों को नहीं पकड़ा है। दरअसल इस घटना में पूरे जो टोटल अपराधी हैं लगभग 9 लोग हैं, यानी 9 लोगों के खिलाफ जो है कि शिकायत दर्ज कराई गई है, लेकिन 9 में से अभी भी एक महीने में अभी 5 लोगों को पकड़ा गया है। लेकिन यहाँ सोचने वाली बात यह है कि आखिर इन अपराधियों को पकड़ने में इतना ज्यादा समय क्यों लगा? Bhagwan Ram की मूर्ति में तो प्राण प्रतिष्ठा भी कर दिया गया है, वो जागते भी हैं, सोते भी हैं, बैठते भी हैं, मतलब आराम भी करते हैं और काम भी करते हैं। जब इतने सारे काम करते थे तो उन्हें ये भी तो पता होना चाहिए था कि नहीं हमारे यहाँ से किन किन लड़कियों का शोषण हो रहा है। चलो वहाँ आस्था की बात है, हम यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं बकवास करते हैं, लेकिन ayodhya में लगभग दस हजार से ज़्यादा सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं और तेरह हजार से ज़्यादा पुलिसकर्मी यानी सुरक्षाकर्मी लगाए गए हैं, ताकि किसी भी लोगों को कोई परेशानी ना हो, कोई भी किसी भी घटना को अंजाम ना दे सके। यानी इतने सारे सुरक्षाकर्मी, इतने सारे सीसीटीवी कैमरे, इतने सारे मतलब सुरक्षा के उपकरण लगाने के बावजूद भी ayodhya में छोड़ो, खुद राम जन्मभूमि से लड़कियां उठा ली जा रही हैं, उनके साथ शोषण कर दिया जा रहा है। यह ayodhya में किस प्रकार का राम राज्य चल रहा है और ये किस प्रकार का भगवान का चमत्कार है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा। दोस्तों, इससे पहले भी एक अगस्त को भी घटनाएं घटी थी जिसमें चार साल की बच्ची के साथ रेप किया गया था उसी ayodhya में। फिर उसके बाद एक बारह वर्षीय लड़की के साथ घटना हुई, वो भी काफी हाईलाइट हुई थी और मुजरिम जो है कि एक मुसलमान था। लेकिन इस लड़की के साथ जो घटनाएं घटी है और जो लोग अपराधी हैं उनका नाम तो शॉर्टकट में बता दिया जा रहा है, लेकिन जो उनका पीछे का जो टाइटल है, जो सरनेम है, वो छुपाया जा रहा है। क्यों छुपाया जा रहा है? जब आप किसी कोई भी काम करते हैं तो वहां पे पूरा नाम लिखा जाता है, पूछा जाता है, तो फिर यहां पर खबरों में नाम क्यों छुपाया जा रहा है? खैर, हम ज्यादा नहीं कुछ कहना चाहते, क्योंकि ज्यादा कुछ कहेंगे तो फिर जानते हो बहुत सारे लोग जो है उछल कूद करने लगते हैं। इसलिए इस घटना पर आप जरूर कमेंट करके बताएं कि आप क्या सोचते हैं।